हेलो स्टूडेंट, आप सबका Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। वस्तुतः crack UPSC CSE GS with India's largest learning platform है ये। यदि आप Subscription लेते हैं या मुझसे जुड़ते हैं तो आपको daily live classes, structure courses, live test quiz, unlimited access प्राप्त होगा। अर्थात आप एक से अधिक बार देख सकते हैं। ये सुविधा आपको मिलेगी, लेकिन ये सुविधा आपको तभी मिलेगी जब आप Unacademy के ऐप को डाउनलोड करेंगे। अब मैं अपनी बात करूं, मेरा नाम Yashwant Singh है और पिछले 15 से 20 वर्षों से 20 वर्ष का टीचिंग एक्सपीरियंस है और मैं निश्चय ias एकेडमी में पिछले 15 से 16 सालों से पढ़ा रहा हूं। मैं प्रेजेंट टाइम में मैं निश्चय ias एकेडमी का डायरेक्टर हूं और मेरे पढ़ाए हुए लगभग 100 से अधिक बच्चे ias में सिलेक्शन ले चुके हैं। अब सोचो जरा, यदि आप Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ते हैं तो आपको इंडिया के बेहतरीन टीचर से पढ़ने का मौका मिलेगा। चाहे रोमन सैनी हो, चाहे मृणाल पटेल हो, चाहे सुदर्शन गुर्जर की बात करें या मुदित गुप्ता की बात करें। वस्तुतः Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर ये सारे कोर्स हैं, polity, governance, geography, optional course, Indian economy या करंट अफेयर्स उपलब्ध होता है। अब हम फी की बात करें, दो तरह के कोर्स हैं, एक प्लस और दूसरा आइकॉनिक है। प्लस की हम बात करें, ये कोर्स एक महीना, तीन महीने, छह महीने, बारह महीने, चौबीस महीने और छत्तीस महीने का उपलब्ध है। इसकी फीस जो भी है, यदि आप निश्चय के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं, निश्चय, तो आपको दस प्रतिशत डिस्काउंट मिलेगा। आप सोचो, आप इस कोड का उपयोग करने से आपको दस प्रतिशत डिस्काउंट मिलेगा। अंततः आइकॉनिक कोर्स की बात करें, आइकॉनिक और प्लस में बेसिक डिफरेंट ये है, आइकॉनिक में आपको पर्सनल कोच की सुविधा उपलब्ध होगी, daily mains quiz and answer practice की सुविधा उपलब्ध होगी, स्टडी प्लानर की सुविधा आपको उपलब्ध होगी। इसकी फीस प्लस की अपेक्षा थोड़ी सी ज्यादा है, लेकिन आपको सुविधाएं भी अच्छी मिलेंगी जो आपको सिलेक्शन में एक बड़ी भूमिका निभा सकती हैं। लेकिन यदि आप निश्चय के कोड का उपयोग करते हैं तो आपको दस प्रतिशत डिस्काउंट मिलेगा।
Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर ऑप्शनल भी उपलब्ध है, ऑप्शनल जिसमें फीस का 10% डिस्काउंट हो जाएगा यदि आप NISCHAY के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं तो। आप सोचो जरा, अब हम बात करते हैं, पिछले क्लास में मैंने यह बताया था आपसे कि कौन-कौन से फैक्टर हैं जो Internal Security की प्रॉब्लम को क्रिएट करते हैं। अब प्रश्न ये उठा कि फैक्टर की बात जिसमें बातें कर चुके हैं, अमित्र पड़ोसी, अर्थात पड़ोसी देश ऐसा है जो भारत का मित्र नहीं है, तो क्या प्रॉब्लम क्रिएट होगी। दूसरी बात मैंने कहा गरीबी, ये जो गरीबी है ये कैसे प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। हमेशा ध्यान दो, जब फैक्टर की बात हो रही थी तो पिछले क्लास में मैंने ये कहा था कि आंतरिक सुरक्षा को कमजोर करने के लिए ये फैक्टर है, जिसमें अमित्र पड़ोसी की बात हो चुकी थी। अब हम बात करेंगे गरीबी। गरीबी कैसे Internal Security के लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। फिर हम बात करेंगे बेरोजगारी। हमेशा ध्यान दो इस बात को। जैसे ये बात हो रही थी कि आंतरिक सुरक्षा, आंतरिक सुरक्षा को कमजोर करने में गरीबी की क्या भूमिका है। ये कुछ ऐसे टर्म्स हैं और UPSC हो सकता है पॉवर्टी से सीधे प्रश्न उठा दे और Internal Security से जोड़ दे। जैसे हमने कहा मान लिया जाए हम गरीबी की बात करेंगे, ये कैसे एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। पूरी बात ध्यान दो। गरीबी से क्या होगा, भूखमरी, और कुपोषण की समस्या बढ़ेगी। कुपोषण की समस्या
कौन होटल की हमारा काम का करना
वृद्धि होगी। ध्यान देना इस बात को। जब गरीबी की बात करेंगे तो भूखमरी बढ़ेगी, कुपोषण की समस्या में क्या होगी? वृद्धि होगी। दूसरी चीज बात करें, गरीब वर्ग
तो
मूलभूत सुविधा से वंचित हो जाएगा। हमेशा हम तीसरी चीज बात करें, स्वास्थ्य और बेहतर शिक्षा उसे नहीं मिल पाएगी। बेहतर स्वास्थ्य एवं बेहतर, अब देखो, एवं बेहतर शिक्षा से हम वंचित की बात करें। मैंने ये कहा कि गरीबी कैसे Internal Security के सामने एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। गरीबी, भूखमरी, कुपोषण की समस्या में वृद्धि, गरीब वर्ग मूलभूत सुविधाओं से वंचित हो जाएगा। और तीसरी चीज, बेहतर स्वास्थ्य एवं बेहतर शिक्षा से वंचित हो जाएगा। इसका परिणाम क्या होगा? हमेशा इसका परिणाम यह होगा, एक तरफ उसका विकास बाधित होगा, वह गरिमा में जीवन नहीं जी पाएगा। हमेशा ध्यान दो, इसका परिणाम क्या होगा? गरीब वर्ग का विकास बाधित। पहली बात ध्यान दो इस बात को, जब बाधित होगा तो स्वाभाविक है गरिमा में जीवन बाधित। और जब गरिमा में जीवन बाधित होगा, हमेशा ध्यान दें इस बात को, तो व्यवस्था के प्रति आक्रोश पैदा होगा, के प्रति असंतोष पैदा होगा। और जब असंतोष पैदा होगा तो कालांतर में क्या होगा? कालांतर में असंतोष हिंसक आंदोलन में रूपांतरित। अब सोचो इसका परिणाम क्या होगा कि नक्सलवाद का विस्तार। पूरी बात ध्यान देना इस बात को। मैंने कहा गरीबी, गरीबी, भूखमरी, कुपोषण की समस्या में वृद्धि होगी। गरीब वर्ग मूलभूत सुविधा से वंचित हो जाएगा, बेहतर स्वास्थ्य एवं बेहतर शिक्षा से वंचित हो जाएगा। गरीब वर्ग का विकास बाधित होगा, परिणामतः गरिमा में जीवन बाधित होगा, व्यवस्था असंतोष पैदा होगा। कालांतर में क्या होगा? यह असंतोष हिंसक आंदोलन में कन्वर्ट हो जाएगा, नक्सलवाद का विस्तार होगा। और नक्सलवाद आंतरिक सुरक्षा के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है। हमेशा ध्यान दो कि ये एक सबसे बड़ी चुनौती क्यों है नक्सलवाद। हम दूसरी चीज बात करें, मान लिया जाए, देखो दो चीज होगी, सिंपल चीज ये देखा जाए कि यदि गरीबी होगी तो स्वाभाविक है, हमेशा ध्यान दो इस बात को कि मूलभूत सुविधा अर्थात शिक्षा एवं स्वास्थ्य से वंचित, इससे क्या होगा? मानव संसाधन का विकास नहीं होगा। इससे क्या होगा, हम दो चीजों के अर्थव्यवस्था में योगदान नहीं, दूसरा क्या होगा, हमेशा ध्यान दो, अर्थव्यवस्था पर बोझ, पर बोझ, इन दोनों का परिणाम क्या होगा? जब बोझ बढ़ेगा तो परिणाम क्या होगा? हमेशा ध्यान दो इस बात को, उत्पादन पर प्रतिकूल प्रभाव। और जब उत्पादन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा तो उसका परिणाम क्या होगा? आर्थिक समृद्धि पर प्रतिकूल प्रभाव। इससे क्या होगा? बेरोजगारी बढ़ेगी। इससे क्या होगा? आंतरिक सुरक्षा कमजोर। एक बात हमेशा ध्यान दो इस बात को, चीजें आपस में कैसे इंटरलिंक हैं। मैंने कहा गरीबी, मूलभूत सुविधा अर्थात शिक्षा स्वास्थ्य से वंचित होंगे लोग, मानव संसाधन का विकास नहीं होगा, अर्थव्यवस्था में योगदान नहीं, अर्थव्यवस्था पर बोझ बढ़ेगा। परिणामतः क्या होगा? उत्पादन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, अंततः आर्थिक समृद्धि पर प्रतिकूल प्रभाव, बेरोजगारी में वृद्धि होगी, आंतरिक सुरक्षा क्या होगी? कमजोर होगी। एक सबसे बड़ी चीज तो यह है। अब सोचो, इसका अर्थ यह है कि गरीबी कहीं ना कहीं Internal security को कमजोर कर रही है। हम दूसरी चीज बात करें, होता क्या है, मान लिया जाए, देखो आप, पड़ोसी देशों में यदि गरीबी है, पड़ोसी देशों में गरीबी है तो हमेशा दो प्रॉब्लम क्रिएट होगी। एक, शरणार्थियों की समस्या की, और दूसरा है संगठित अपराध में वृद्धि। पूरी बात ध्यान दो इस बात को। यदि पड़ोसी देशों में गरीबी बढ़ी तो शरणार्थी की समस्या क्रिएट होगी। फॉर एग्जाम्पल, यदि बांग्लादेश गरीब है तो बांग्लादेश से बड़े पैमाने पर शरणार्थी भारत आएंगे और ऑर्गेनाइज जो क्राइम है, संगठित अपराध में क्या होगी, वृद्धि होगी। अब सोचो, यदि शरणार्थी की समस्या क्रिएट हुई तो हो सकता है सांस्कृतिक टकराव होगा। हमेशा सांस्कृतिक एवं भूमि विवाद बढ़ेगा। अब देखो, संगठित अपराध में यदि वृद्धि हुई तो ड्रग्स और हथियारों की तस्करी होगी। ड्रग्स एवं, पूरी बात ध्यान दो इस बात को, ड्रग्स यदि, यदि सांस्कृतिक विवाद और भूमि विवाद पैदा हुआ तो शरणार्थियों को भगाने के लिए आतंक का सहारा। के लिए आप सोचो, यदि ये हुआ आतंकी संगठनों को क्या होगा?
पूरी बात ध्यान दे इस बात को। मैंने क्या कहा, अब तक हम बात यह कर रहे थे कि गरीबी कैसे Internal Security के सामने एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। अब यदि बात करें पड़ोसी देशों में गरीबी बढ़ी तो शरणार्थी की समस्या बढ़ेगी, सांस्कृतिक एवं भूमि विवाद बढ़ेगा, तो लोग क्या करेंगे, शरणार्थियों को भगाने के लिए आतंक का सहारा लेंगे। जैसे असम नॉर्थ ईस्ट की हम बात करें। दूसरी तरफ संगठित अपराध में भी वृद्धि होगी, क्योंकि पड़ोसी देश क्या करेंगे, पड़ोसी देश के नागरिक संगठित अपराध को प्रमोट करेंगे, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम। ये लोग क्या करेंगे, ड्रग्स या हथियारों की तस्करी को प्रमोट करेंगे। परिणाम क्या होगा कि आतंकी संगठनों को पैसे एवं हथियार की आपूर्ति होगी। इन दोनों का परिणाम क्या होगा, आतंकवाद का विस्तार होगा। आतंकवाद का विस्तार। अब एक चीज सोचो, यदि आतंकवाद का विस्तार हुआ तो Internal Security क्या होगी, कमजोर होगी। इसे यह कहा जाता है कि भारत अपनी गरीबी दूर कर ले जाए तो भारत की गरीबी दूर होना आंतरिक सुरक्षा की गारंटी नहीं है, जब तक पड़ोसी देशों में गरीबी दूर नहीं होगी। क्योंकि हर देश का नागरिक एक बेहतर भविष्य के लिए उन देशों की ओर, उन देशों की ओर जाने की कोशिश करता है जहां एक गरिमामय या सुखमय जीवन जिया जा सकता है। आप सोचो जरा कैसी चीजें चल रही हैं और सारी चीजें आपस में इंटरलिंक है। यदि हम ये बात करें, प्रश्न कैसे पूछेगा upsc, हमेशा ध्यान दो, प्रश्न कैसे पूछेगा upsc, ये कर सकता है कि गरीबी को दूर किए बिना आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करना अत्यंत कठिन है। स्पष्ट करें। एक सिंपल क्वेश्चन पूछा जा सकता आपसे कि गरीबी को दूर किए बिना आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करना अत्यंत कठिन है। मान लीजिए प्रश्न ये पूछा गया तो सबसे पहले हम Internal Security को मजबूत करेंगे, मीनिंग बताएंगे। हम इसका आंसर यदि चलेगा तो हम सबसे पहले ये बताएंगे आंतरिक हम सुरक्षा का अर्थ बताएंगे और हम सीधे डायग्राम बनाएंगे। डायग्राम कानून का अनुपालन, हमेशा ध्यान दो इस बात को। दूसरी बात शांतिपूर्ण सहअस्तित्व, और तीसरी चीज अधिकारों का उपभोग। एक चीज ध्यान दो इस बात को, यह फर्स्ट पैरा। हम सेकेंड पैरे में यह बताएंगे, प्रश्न को देखो, गरीबी को दूर किए बिना आंतरिक सुरक्षा सुरक्षा को मजबूत करना अत्यंत कठिन है। हम सेकेंड पैरे में आएंगे और यह बताएंगे कि गरीबी को दूर किए बिना आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करना कठिन है। हम क्यों कठिन है, ए, बी, सी और डी की बात करेंगे, लेकिन हम एग्जाम्पल देते चले जाएंगे। जैसे हम नक्सलवाद की बात करें, नक्सलवाद के विस्तार में गरीबी की बड़ी भूमिका है। ये चीजें हम लोग आगे पढ़ेंगे। अंत में हम निष्कर्ष की बात करेंगे और निष्कर्ष में पर एक चीज कोशिश करनी है आपको। जैसे मान लिया जाए जहां गरीबी ज्यादा है वहां नक्सलवाद का विस्तार ज्यादा है। आप सीधे क्या करोगे, एक मैप बना दोगे आप। और जब मैप बनाओगे तो ये जो पूरा इंडिया का बेल्ट है ये यहां गरीबी ज्यादा है, जनजाति क्षेत्र है, स्वाभाविक है, यहां नक्सलवाद का विस्तार ज्यादा है। हम फिगर बनाते चलेंगे हर एक चीज को, और हर एक प्रश्न में हमारी कोशिश होगी कि कम से कम एक या दो फिगर का प्रयोग जरूर करें। अंत में हम निष्कर्ष की बात करेंगे और निष्कर्ष में हमारा जो निष्कर्ष होगा वो पॉजिटिव होगा। एक बात ध्यान दो इस बात को, इसे देखा होगा, ये सारी बातें करने के बाद गवर्नमेंट क्या करती है, आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करने के लिए गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम चलाती है। आखिर गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम क्यों चला रही है? ताकि गरीबी दूर हो और आंतरिक सुरक्षा क्या हो, मजबूत हो। एक सिंपल क्वेश्चन मान लिया जाए, अगला क्वेश्चन पूछा जा सकता आपसे, अगला क्वेश्चन यह पूछा जा सकता है आपसे कि यह कहा जाता है आंतरिक सुरक्षा का समाधान राजनीतिक एवं सामरिक नहीं बल्कि आर्थिक स्तर पर होना चाहिए। आंतरिक सुरक्षा की समस्या का समाधान का समाधान सामरिक नहीं बल्कि आर्थिक स्तर पर होना चाहिए। एक प्रश्न है, आंतरिक सुरक्षा की समस्या का समाधान सामरिक नहीं, सामरिक का मतलब है सैन्य स्तर पर, सामरिक नहीं बल्कि आर्थिक स्तर पर होना चाहिए। स्पष्ट करें।
अब एक चीज सोचो, दूसरा प्रश्न जो पूछा जा सकता आपसे कि गरीबी और आंतरिक सुरक्षा की बात करें, आंतरिक सुरक्षा की कमजोरी में एक अन्योन्याश्रित संबंध है। गरीबी एवं आंतरिक, हमेशा ध्यान दो, ये कहते हैं गरीबी एवं आंतरिक सुरक्षा की चुनौती में एक अन्योन्याश्रित संबंध है। में एक अन्योन्याश्रय संबंध है। स्पष्ट करें। अब इस प्रश्न को देखो, गरीबी और Internal Security, हम ये कहें कि प्रश्न ये पूछ रहा है कि ये गरीबी है और ये आंतरिक सुरक्षा की बात करें। हमेशा ध्यान दो इस बात को, पूरी बात ध्यान दो। आंतरिक सुरक्षा की कमजोरी, ये कहना चाहता है कि ये इसको प्रमोट कर रहा है और ये इसको प्रमोट कर रहा है। गरीबी Internal Security को कमजोर करती है और कमजोर Internal Security गरीबी को पुश करता है। हम ये कैसे कह सकते हैं कि आंतरिक सुरक्षा कमजोर होगी? हमेशा ध्यान दो, हम ये कैसे कह सकते हैं आंतरिक सुरक्षा कमजोर होगी?
अरे आज डालोगे नहीं क्या दीपक?
तो हमेशा ध्यान दो इस बात को, गरीबी क्या होगी?
दीपक,
बढ़ेगी।
दीपक।
यह कैसे कहा जा सकता? अब देखो, आप यदि हम इसको देखते हैं तो मैंने क्या कहा, गरीबी Internal Security को कमजोर करेगी और कमजोर Internal Security गरीबी को क्या करेगा? पुश करेगा। आखिर ये कैसे होगा और हम किस आधार पर कह सकते हैं कि गरीबी, इसको ध्यान से समझो, इस बात को देखो कैसे और किस रूप में यह चलेगा। यदि हम बात करें तो ध्यान से सुनो इस बात को। हम ये कहें, मान लिया जाए ये ग्राफ अंत कमजोर आंतरिक सुरक्षा, कमजोर आंतरिक हम सुरक्षा की बात करें, यदि कमजोर आंतरिक सुरक्षा होगी तो स्वाभाविक है निवेश कम। आप सोचो, आप जब निवेश कम होगा तो औद्योगिकरण कम। आप सोचो
सर दीपक गया।
जब औद्योगिकरण कम होगा रोजगार का सृजन कम होगा, और जब रोजगार का सृजन कम होगा तो गरीबी में वृद्धि होगी। इरो को ध्यान से पकड़ो आप इस बात को कि Internal security कैसे गरीबी में को पुश करेगा। प्रश्न यह है कि पॉवर्टी और Internal security के बीच अन्योन्याश्रय का संबंध है। तो पॉवर्टी इसे प्रमोट करेगा और ये इसे प्रमोट करेगा। अब ध्यान दो इस बात को, कमजोर वीक Internal security इन्वेस्टमेंट कम होगा। पैसा इन्वेस्टमेंट का मतलब पैसा लगना, आगे हम लोग डिस्कस करेंगे निवेश का मतलब क्या होता है। उद्योग कम लगेंगे, औद्योगिकरण कम होगा। यदि औद्योगिकरण कम होगा तो रोजगार का सृजन कम होगा, रोजगार का सृजन कम होगा तो गरीबी में क्या होगी, वृद्धि होगी। आप हमेशा ध्यान दें इस बात को। लेकिन गरीबी क्या करेगी, Internal security को कैसे कमजोर करेगी? देखो आप, ये तो ये है कि कमजोर Internal security गरीबी को पुश करेगी। सोचो आप, ये बात हमेशा ध्यान दो इस बात को। हम दूसरी चीज बात करें, यदि कमजोर Internal Security होगी तो आर्थिक गरीबी उन्मूलन नीतियों का विकास नहीं। इसको इस तरह देखो आप कि यदि मान लिया जाए कमजोर आंतरिक सुरक्षा होगी तो स्वाभाविक है विकास योजनाओं का क्रियान्वयन नहीं हो पाएगा। विकास योजना का इसका होगा क्या? गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, कार्यक्रम का क्रियान्वयन प्रभावित। एक चीज हो, ये क्या करेगा? गरीबी में वृद्धि करेगा। इसे यह कहा जाता है कि यदि गरीबी को दूर करना है तो आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करना होगा। ध्यान दें, इस फिगर को देखो आप, वीक Internal Security इन्वेस्टमेंट कम होगा, ये कम होगा तो औद्योगिकरण कम होगा, रोजगार का सृजन कम होगा, गरीबी में वृद्धि होगी। लेकिन कमजोर आंतरिक सुरक्षा से क्या होगा? विकास योजना का क्रियान्वयन नहीं होगा। परिणामतः क्या होगा? गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम का क्रियान्वयन प्रभावित होगा। यदि यह प्रभावित होगा तो गरीबी में क्या होगी? वृद्धि होगी। इसलिए आंतरिक सुरक्षा कमजोर होने से गरीबी में वृद्धि होगी। अब सोचो जरा आप, लेकिन गरीबी क्या करेगा? Internal Security को क्या करेगा? कमजोर करेगा। हमेशा ध्यान दो, ये कैसे कमजोर करेगा, होगा क्या है इस बात को। जैसे मैंने ये कहा कि मान लिया जाए गरीबी, यदि गरीबी बढ़ेगी तो व्यवस्था के प्रति असंतोष पैदा होगा।
असंतोष। आप सोचो, जब असंतोष पैदा होगा तो स्वाभाविक है यह असंतोष हिंसक आंदोलन को रूप लेने पर, यदि असंतोष हिंसक आंदोलन का रूप ले लिया ले लिया तो परिणामतः क्या होगा? हमेशा उग्रवाद का विस्तार होगा। दूसरी चीज, यदि गरीबी में वृद्धि हुई तो नक्सलवाद को प्रोत्साहन,
दायां वृक्क बाएं वृक्क की अपेक्षा थोड़ा सा ऊपर।
यदि नक्सलवाद का विस्तार हुआ तो ये दोनों क्या करेंगे? आंतरिक सुरक्षा कमजोर होगी। पूरी बात ध्यान देना इस बात को। मैंने क्या कहा, ये जो गरीबी है, व्यवस्था के प्रति असंतोष पैदा होगा। यदि असंतोष हिंसक आंदोलन का रूप ले लिया तो उग्रवाद का विस्तार होगा। दूसरी बात, नक्सलवाद का विस्तार होगा, आंतरिक सुरक्षा क्या होगी हमारी? कमजोर होगी। इसका अर्थ यह है कि गरीबी Internal Security को कमजोर करती है और आंतरिक सुरक्षा गरीबी को क्या करता है? प्रमोट करता है।
यकृत की उपस्थिति।
अब देखो आप, सिंपल चीजें हम ये कहें, गरीबी और दूसरी चीज कमजोर आंतरिक सुरक्षा। हमेशा ध्यान दो इस बात को, ये चीज देखो आप, ये चीज देखो आप, ये इसे प्रमोट करेगा, ये इसे प्रमोट करेगा, दोनों में किस तरह इंटरेक्शन हो रहा है, अंतरक्रिया कैसे हो रही है और दोनों एक दूसरे को कैसे प्रमोट कर रहे हैं। इसका अर्थ यह है कि जब तक गरीबी दूर नहीं होगी तब तक आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करना अत्यंत कठिन है।
ये गरीबी। अब सोचो जरा, अब एक प्रश्न कि प्रश्न कैसे पूछेगा UPSC. इसमें एक शब्द का प्रयोग किया था मैंने, निवेश। इन्वेस्टमेंट का अर्थ क्या होता है? हम निवेश कहते किसे? यदि हम निवेश की हम बात करें, निवेश का सामान्य अर्थ होता है पैसा लगाना ताकि उत्पादन में वृद्धि हो और लाभ की प्राप्ति हो। फॉर एग्जाम्पल, इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर में अंतर होता है। खर्च से लाभ की प्राप्ति नहीं होती, लेकिन निवेश से उत्पादन बढ़ता भी है और लाभ की प्राप्ति भी होती है। फॉर एग्जाम्पल, यदि हम उदाहरण की बात करें तो मान लो मैंने एक शर्ट खरीदा है, उस शर्ट से मुझे कोई लाभ नहीं होगा, ना तो उत्पादन वृद्धि होगी, तो मेरा खर्च है। पर मैंने ट्यूशन फीस चुकाई है तो मेरा निवेश है। क्यों? क्योंकि ट्यूशन फीस चुकाने से क्या होगा? मेरा शैक्षिक विकास होगा। शैक्षिक विकास हुआ, व्यक्तित्व का विकास होगा, मैं ह्यूमन रिसोर्स में कन्वर्ट हो जाऊंगा, मैं उत्पादन में पार्टिसिपेट करूंगा, प्रोडक्शन क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। हमेशा जैसे हम सभी लोग एक कॉमन मैन हैं, हम सभी लोग साबुन, शैम्पू और क्रीम का प्रयोग करते हैं। वस्तुतः हम जो साबुन और शैम्पू लगाते हैं वह खर्च है। क्यों? क्योंकि उसका उत्पादन और लाभ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। लेकिन मान लो मैं एक्टर बन जाता हूं और मेकअप को मैं प्रमोट करता हूं, मेकअप करके जाता हूं और मेकअप पर यदि मैंने पांच हजार रुपया खर्च किया और उस मेकअप से मेरी कीमत बढ़ जाती है, मुझे प्रॉफिट ज्यादा गेन होता है, तो निवेश है। हमेशा ध्यान दो, यदि मैं अपने लिए एसी खरीदता हूं तो खर्च है, पर यदि मैं, मैं कोचिंग चलाता हूं और मेरी कोचिंग का नाम है निश्चय ias एकेडमी, मैंने अपने क्लासरूम में एसी लगा दिया, एसी, ताकि अधिक से अधिक बच्चों का एडमिशन हो सके, तो निवेश है। क्यों? क्योंकि उससे लाभ की क्या हो गई? प्राप्ति होगी।
हमेशा ध्यान दो इस बात को, यदि मैंने क्या किया, <coughs> स्वयं रहने के लिए घर का निर्माण किया तो खर्च है, पर मैंने घर का निर्माण इसलिए किया ताकि किराए पर उठा सकूं, हमेशा दूसरों को मैं किराए पर दे सकूं और अधिकतम प्रॉफिट गेन कर सकूं, तो वह क्या है, निवेश है। इसलिए यह कहा जाता है इन्वेस्टमेंट और एक्सपेंडिचर की बात करें, दोनों में एक बेसिक डिफरेंट है। अब सोचो जरा, जैसे मैंने कहा निवेश, इन शब्दों का प्रयोग बार-बार होगा। निवेश, अब देखो आप, निवेश का मतलब ही होता है पैसा लगाना, इस इन्वेस्टमेंट, जहां उत्पादन में वृद्धि और लाभ की प्राप्ति हो, उसे कहते हैं इन्वेस्टमेंट। अब एक चीज ध्यान देना इस बात को, निवेश से कैसे जोड़ देगा Internal Security से, कैसे जोड़ेगा? मान लिया जाए, हमेशा ध्यान दो कि यदि निवेश होता है, यदि निवेश होगा तो औद्योगिकरण होगा, यदि औद्योगिकरण होगा तो स्वाभाविक है रोजगार का, ये बात हमेशा ध्यान दें इस बात को, रोजगार का यदि सृजन हुआ तो गरीबी में कमी आएगी। हमेशा ध्यान दो, गरीबी में यदि कमी आई तो दो चीजें, व्यवस्था को समर्थन, व्यवस्था को समर्थन मिला तो कानून का पालन होगा। हमेशा ध्यान दो, कानून का यदि पालन हुआ, शांति शांति व्यवस्था बनी रहेगी। इससे क्या होगा, लोग अपने अधिकारों का सक्षम, इससे क्या होगा, गरिमा में विकास होगा। हमेशा ध्यान दो इस बात को। मैंने क्या कहा, और जब गरिमा में विकास होगा, आंतरिक सुरक्षा मजबूत, आंतरिक सुरक्षा मजबूत होगी। पूरी बात ध्यान दें इस बात को। यदि निवेश होगा तो औद्योगिकरण बढ़ेगा, रोजगार का सृजन होगा, गरीबी में कमी आएगी, व्यवस्था को लोग सपोर्ट करेंगे। जब व्यवस्था को समर्थन मिलेगा तो कानून का पालन होगा, शांति व्यवस्था बनी रहेगी, लोग अपने अधिकारों का उपभोग करने में सक्षम होंगे, गरिमा में विकास होगा, आंतरिक सुरक्षा क्या होगी, मजबूत होगी। हमेशा ध्यान दो इस बात को। इसलिए यह कहा जाता है कि निवेश जरूरी है। हमेशा यह जो निवेश है यह जरूरी है, और निवेश Internal Security को कैसे मजबूत करेगा। मान लिया जाए ये हम इंडिया की बात करते हैं, ये इंडिया है,
लगावत काम ही न करते अपना लगाए रहो आदमी न आवत फिर लगबई न करत। तब बताओ लगावल जाई। तो ये तो रात ही के निकला फिर ना। अच्छा सारा दिन रहा फिर ना।
मान लिया जाए ये इंडिया है। अब एक चीज सोचो जरा कि इस बेल्ट में निवेश ज्यादा हो रहा है, ये पूरा एनसीआर का बेल्ट है, मान लिया जाए ये एनसीआर है, यहां निवेश ज्यादा होगा तो यहां गरीबी कम होगी। स्वाभाविक है यहां Internal security की प्रॉब्लम नहीं होगी। पर यह जो बेल्ट है, ये जो बेल्ट है रेड कॉरिडोर, आपका पूरा छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा की बात करें, यहां गरीबी ज्यादा है, यहां निवेश हुआ नहीं, यहां गरीबी ज्यादा है। और जहां गरीबी ज्यादा होगी वह आंतरिक सुरक्षा की प्रॉब्लम क्या होगी, क्रिएट होगी। इसलिए यह कहा जाता है कि Internal security को मजबूत करने का सबसे आसान तरीका यह है कि निवेश को क्या किया जाए, प्रमोट किया जाए। अब सोचो जरा, प्रश्न कैसे पूछेगा upsc, प्रश्न कैसे पूछ सकता है? क्वेश्चन ये पूछेगा upsc कि आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करने के लिए
ग्यारह बजे तक सब सौदा सामान तब जाके सब अपन अपन काम से गए।
करने के लिए उचित निवेश मॉडल पर विचार करना होगा। उचित निवेश मॉडल को
अब तू खड़ा बात करे लगी। अब तू खड़ा खड़ा करे लगी।
अपनाना होगा, स्पष्ट करें। आगे हम बात करेंगे कि बहुत सारे इन्वेस्टमेंट मॉडल हैं और यदि Internal security को मजबूत करना है, उचित निवेश मॉडल को फॉलो करना होगा, क्योंकि उसके बिना Internal security मजबूत हो ही नहीं सकती।
पता नहीं आज
अब सोचो जरा, ये चीज है हमारा। अब हम बात करते हैं कि असमान विकास और क्षेत्रीय असंतुलन कैसे Internal security को कमजोर करता है।
गई अपने यहाँ
इसका मतलब यह है, यदि सभी क्षेत्रों का समान विकास नहीं हो पाया तो हमारी जो आंतरिक सुरक्षा है वह कमजोर हो जाएगी।
इसलिए प्रत्येक क्षेत्रों के समान विकास की वकालत की जाती है। ये कैसे और किस रूप में, और समावेशी विकास Internal Security को कैसे मजबूत करेगा, जिसकी बात हम लोग करेंगे। ध्यान देने इस बात को। देखो आप, सबसे बड़ी चीज तो ये है कि प्रश्न, जैसे मैंने ये कहा, क्षेत्रीय संतुलन आंतरिक सुरक्षा के लिए एक कमजोरी है। कई बार क्या होता है कि निवेश क्षेत्रीय असमानता को प्रमोट करता है और क्षेत्रीय असंतुलन क्षेत्रवाद को प्रमोट करेगा। क्षेत्रवाद आंतरिक सुरक्षा के लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। जैसे हम छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, मैंने कहा कि क्षेत्रीय असंतुलन की बात करें,
हमें लगा था इन होई होई वही सब
क्षेत्रीय असंतुलन के कारण हमेशा ध्यान दो, ये क्षेत्रीय असंतुलन के कारण आतंकवाद को कैसे प्रोत्साहन मिलता है,
तेल खूब महंगा आता ना।
आंतरिक सुरक्षा कमजोर हो सकती है।
सौ रुपया का सौ रुपया का एक सौ।
स्पष्ट करें, एक सामान्य क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे, क्वेश्चन वन।
इसका निर्माण हीमोग्लोबिन के विखंडन से होता है।
कुछ अगला क्वेश्चन क्या पूछ सकता है कि भारत के विशेष क्षेत्रों में ही आंतरिक सुरक्षा की समस्या है। भारत के
हाँ तो अदरक महीने का पाँच लीटर पाँच डेढ़ पाँच परसों लग जाए।
विशेष क्षेत्रों में
वही पता ना पाँच लीटर दे रहा है।
आंतरिक सुरक्षा की समस्या उत्पन्न हुई है।
परेशान करे के अलावा उन्होंने काम का
परीक्षण करें,
महत्वपूर्ण कोण बिंदु।
या फिर हम मूल्यांकन की बात करें, या तो परीक्षण की बात करेगा या तो मूल्यांकन की बात करेगा।
खाना पीना बन गया, रोटी बनौली।
अब देखो, आप शेष बात हम लोग अगले क्लास में करेंगे। एक बात कहना चाहता हूं, ध्यान दें इस बात को। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तब लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। आपका लाइक करना, शेयर करना मेरे लिए एक मोटिवेटर का काम करेगा, ताकि आपके लिए और बेहतर मैं क्लास ले सकूं। फिर एक बार मैं कहना चाहता हूं कि यदि आप Subscription परचेज करते हैं, Subscription यदि आप परचेज करते हैं और NISCHAY के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं तो आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा।
का करी?
एक बात मैं हमेशा कहना चाहता हूं कि शब्द की मीनिंग क्लियर होनी चाहिए।
खाली पाओ बिस्तर में से निकलबे ना।
आखिर कुछ लोग ये सिलेक्शन क्यों लेते हैं, सोचो जरा। हम पढ़ते तो बहुत कुछ है, लेकिन जब प्रश्न को ट्विस्ट करता है तो लगता है ये है, हम लिखे तो क्या लिखें, हम शुरुआत कहां से करें, अंत कहां करें। एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती है। इससे देखा होगा अनेक ऐसे मेहनती बच्चे ऐसे हैं जो बाहर हो जाते हैं। एक एग्जांपल लेता हूं मैं, एक ऐसे स्टूडेंट की जो लगातार 4 बार ias मेंस देने के बावजूद कभी वो 300 नंबर क्रॉस नहीं किया ias में। मतलब यह कहा जाए कि 1000 नंबर में वो 300 नहीं क्रॉस किया। अचानक वो मिलता है मुझसे, मैं केवल लिखने का तरीका बताता हूं और टर्मिनोलॉजी में उसको क्लियर किया। अगली बार सीधे 140 प्लस नंबर जंप कर गया वो ias मेंस में। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि शब्द की मीनिंग क्लियर हो जाती है, क्योंकि इंटरलिंकेज उसका क्लियर हो जाता है। यदि आपका इंटरलिंकेज क्लियर हो गया तो आपके लिए नंबर पाना बहुत आसान हो जाएगा। फिर एक बार रिपीट करता हूं, मेरी बातें अच्छी लगे तो आप लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। और यदि NISCHAY का रेफरल कोड यूज करते हो आप तो आपको फीस में 10% की छूट मिलेगी। Thank you.